कि रड़ों दोस्तों नमस्कार आईए आज फिर से हम डग्य के बारे में बात करेंगे कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स रहती है डग्या अगर गुद गुद आएगा नहीं आपका तो आपके तबले पर मज़ा नहीं आएगा मतला इंप्रिशन नहीं बनता है तो वह मज जाते हैं मैं जानता हूँ कि सब बज़ाते हैं लेकिन कहा पर इसका दम पढ़ना चाही कहा पर उसका खुला बोल होना चेह gather तो वह चीज अगर आपको पर लेंगे तो वाकई में आपका डगा गुद गुद आएगा और पाएं का अभ्यास होगा पाएं के लिए बहुत ही अच्छा बोल है आप इसका अभ्यास करेंगे और यह जनरली हर एक जगे काम आता है आपके काईदों में यह सबसे जाधा होता है काइदे में जो भी आयं मैं आप इसको पूरा खुला explain कर देता हूं कि कैसे कहां पर आपको किस तरह से बजाना है तो और बजाना कैसे देखिए कहां खुला बज़ रहा है कहां पर हमको बंद बजाना है तो यह देखिए अब आगे पीछे हो रहा है उपर नीचे लो चा रहा है कैसे लो चाहेगा आप यह देखिए मैं बता रहा हूं आपको कुछ नहीं करना है आपको simple खुला मारना है पहले धा है ना फिर धा को दबाना है यह देखो अब गे हलका सा पीछे अब देखिए अब देखो धीना गीना दोनों खुला ही है धीना गीना हलका सा इसको उठा लीजिए धीना गीना धा धा खुला देखिए कौन-कौन से बोल खुले सिर्फ एक ही बोल बंद वो भी धा ठीक है बाकी सब खुले बोले धा तिट धा बंद यह खुला फिर धीना गीना है ना धीना ही ना खुला अब सेम वही है बस इसमें एक ही बोल धा बस बंध है बाकि सब खुला है और अभ्यास कैसे कीजिए आप ऐसे बस धा के समय में आगे जाईए बाकि पूरे बोल पीछे बजाईए खुले बस इतना ही था इतना ही मुझे बताना था आप देखे कितना प्यार से ऐसे में आपका गुद गुद आगा अब बढ़िया इसको जटका दीजेता है ऐसे जटका दीजेता है अब दीना गीना अब दीना गीना पूरा खुला बोल बजा दी बस इतना ही था इस वीडियो में थैंक यू